जांच कराया तो आप ये बताया और आपने पेशेंट की नो लगा दी।
यस लगा दिए।
कुछ भी
पापा करते हैं सब तो उनको और टेंशन अब मेरी दादी हैं उनकी मम्मी उनको भी टेंशन उनकी वाइफ उनको भी ज़्यादा टेंशन।
कि अब तो ये कंडीशन आ गई है कि खाना पीना भी बंद।
हम्म। हम्म।
लोगों को विश्वास ही उठ गया आयुर्वेद पर। तभी मेरे वीडियो पर लोगों को शक होता है कैसे ठीक कर रहे भैया आप, ऐसा क्या दे रहे हो भी। तो एक नया विज्ञान रखा आयुर्वेद का और कहते हैं पेशेंट की रिकवरी को लेकर आयुर्वेद का तरफ जाना ही बेकार है, कहा जाता है ना जी, ये बात सुनी भी थी।
हम्म हाँ। हाँ उसके बाद भी रिकवरी है।
उसके बाद भी 18 दिन में रिकवरी के लिए पेशेंट की वीडियो बन रही है और आज पेशेंट पूरा घूम रहा है।
हम्म।
कल तक वो सिर्फ कमरे में था और बैठा था जी। जी आपका नाम क्या है, रहने वाले कहाँ के?
मेरा नाम है अंकित मेवाड़ा। मैं बरखेड़ा सलाम भोपाल तहसील हुजूर।
एमपी में, तहसील क्या?
हम्म हुजूर।
ओजूर।
हम्म।
ठीक है। पेशेंट क्या लगता है आपका, क्या नाम उनका?
जी मेरे चाचा जी हैं जगदीश।
जगदीश। उम्र उनकी 45।
यस।
बहुत अच्छी रिकवरी आई है और आपकी भी वीडियो पर कोई विश्वास करने वाला नहीं है।
हाँ। नहीं है हाँ ये सही है।
आप वीडियो देख के आए थे?
हाँ पहले चाचा ने मतलब बहुत वीडियो देखी जो आपने मतलब बताया वो यहाँ आने से पहले चाचा करने लगे थे। गौमूत्र पीना दातून से मंजन करना नहाना ये आपसे मिलने के पहले से ही चालू कर दिया।
वीडियो देख के,
हाँ वीडियो देख के चालू कर दिया था।
ये वीडियो का प्रभाव था जी कि वीडियो देख के ही लोगों ने सोचा, क्योंकि पेशेंट का चेहरे के साथ बनाता हूँ, हर वीडियो में एक अलग चेहरा है, कौन कहाँ कहाँ से आएगा मेरे पास झूठ बोलने के लिए भाई।
हम्म। हम्म।
मेरे पास आए तो इन्होंने मुझे बताया था, आपने मुझे बताया कि पेट में गांठ है और दबाने पर पता चलता है, महसूस हो रही है और एक साल से ये प्रॉब्लम थी और जांच कराया तो आपको बताया और आपने पेशेंट की नौ लगा दी थी।
हम्म। यस। हम्म। यस लगा दिए।
नौ लगाने के बाद पेशेंट की क्या हालत थी सर?
पूरे मतलब दुबले हो गए थे मतलब सूख गए थे पूरे।
एकदम सूख के दुबले पतले, ये लगा लो कि
हम्म। कहीं जा नहीं सकते बिस्तर पर मतलब लेटे रहते हैं।
ऐसी हालत हो गई थी कि वो चलना फिरना भी बंद।
हम्म।
और सही पूछो तो अगर एक दो और लगा दिया जाता तो
हाँ डॉक्टर ने मना भी कर दिया था अब हमारी कोई जवाबदारी नहीं रहेगी आपको जो आगे प्रोसेसिंग करनी है।
घर ले जाओ और सेवा करो। पेशेंट तो आपका चल के गया था वहाँ पर,
हम्म। सही थे मतलब तंदुरुस्त मेरे जैसे थे।
तंदुरुस्त थे, गांठ महसूस होती थी, दर्द होता था, सिर्फ इतना था।
हम्म। दर्द होता था। बस वो जैसे ही टुकड़ा निकाला जांच करा पेट सीटी स्कैन करी जब से तो
उसके बाद से शुरू हो गया खेल। कितने दिन हुए सर आपको मेरी दवाई चलते हुए?
अट्ठारह दिन हो चुके हैं।
मात्र 18 दिन। अगर आपसे मिलना चाहते हैं तो आपके घर जाएंगे लोग, तो आप पेशेंट से मिला सकते हो और पेशेंट के मतलब आसपास पड़ोस में भी लोगों को पता होगा कि पेशेंट की कंडीशन।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ सबको पता है। पहले मतलब मेरे से मैं जाता था बाहर तो पूछते थे लोग कि क्या हुआ क्या है दिखता नहीं है मतलब बाहर ही नहीं जाते थे तो किसी को दिखते नहीं थे। अब तो मतलब बाहर भी जाते हैं सब दूर घूमते फिरते हैं।
आज पेशेंट भी घूम फिर भी रहा है, कल सिर्फ बेड पर था।
हम्म।
देखो उनके पास जो चिकित्सा है उन्होंने करी, मैं किसी के लिए बुरा नहीं बोल रहा, लेकिन जो कंडीशन है वो तो बोला जाएगा ना भाई।
हम्म।
तो आज इस चिकित्सा को लेकर सुधार करने की जरूरत भी पड़ेगी। और आयुर्वेद में भी कई लोग ऐसे हैं कि लोगों को विश्वास ही उठ गया आयुर्वेद पर, तभी मेरे वीडियो पर लोगों को शक होता है कैसे ठीक कर रहे भैया आप, ऐसा क्या दे रहे हो भी। तो एक नया विज्ञान रखा आयुर्वेद का, पेशेंट की रिकवरी को लेकर आयुर्वेद का तरफ जाना ही बेकार है।
हम्म हाँ।
कहा जाता है ना जी, ये बात सुनी भी थी।
हाँ उसके बाद भी रिकवरी है।
उसके बाद भी 18 दिन में रिकवरी के लिए पेशेंट की वीडियो बन रही है और आज पेशेंट पूरा घूम रहा है।
हम्म।
कल तक वो सिर्फ कमरे में था और बैठा था जी।
एनर्जी भी रहती है शरीर सही है पूरा।
अभी तो पेशेंट को पेशेंट भी नहीं बोला जा सकता, ऐसा बोल सकते हैं ना।
हाँ सही है।
जब ऐसी कंडीशन आ गई तो पूरा परिवार मिलने भी आने लगा होगा, रिश्ते नाते प्यारे यारे प्यारे सब आ गए थे, मिल लिया था कि जाने वाले।
हम्म। हाँ हाँ। <laughs>
जैसे ही पता चलता है कि कंडीशन ऐसी तो मिलने आने लगते हैं, कोने कोने में बैठकर रोना भी स्टार्ट कर दिए होंगे।
हम्म। हाँ मतलब घर में माहौल ही ऐसा बन गया था कि किसी को कोई टेंशन हो रही मतलब मेरे पापा करते हैं सब तो उनको वो टेंशन हम मेरी दादी हैं उनकी मम्मी उनको भी टेंशन उनकी वाइफ उनको भी ज़्यादा टेंशन।
अब कुछ भी कि अब तो ये कंडीशन आ गई है कि खाना पीना भी बंद, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो उस कंडीशन के बाद आज पेशेंट की रिकवरी, वैसे तो 18 दिन में तो आज वीडियो बन रही है, लेकिन आराम कितने दिन में लगने लगा था?
दस से बारह दिन में आराम देखने लगा था।
10 से 12 दिन में आराम लगने लगा था।
हम्म।
मुंबई गए थे,
हम्म।
उसके बाद कंडीशन ऐसी थी तो उनको वहाँ से लाना ही पड़ गया, घर ले आए कि डॉक्टर ने कह दिया अब तो सेवा करो।
हम्म।
मेरे पास आए थे, उन्होंने बताया था पेट में गांठ अभी है, पेट साफ नहीं होता, डॉक्टर ने दोबारा
हम्म। की बोला था और बढ़ाने की बोला था।
बोला था और बढ़ाने के लिए, तो पेशेंट के तो जान ही नहीं था।
जान नहीं था मतलब उन्होंने बोल दिया था ना कि अब मतलब हम जवाबदारी नहीं रख सकते अब आपके ऊपर है।
जवाबदारी तो क्या लोगे जब हमारे आपने आपके पास पेशेंट आया जब तो चल रहा था, आज बिस्तर पर है और आप कहते हो और लगाओ, तो हम तो आपने बोला घर ही ले जाएंगे, आप शायद घर में ही मर जाए तो अच्छा है।
हम्म। हम्म।
बोल सकता हूँ ना जी बात, मन में तो आपके था ही कि कंडीशन ऐसी नहीं थी।
हाँ। हाँ।
जीभ में छाले थे,
हम्म काले धब्बे थे छाले थे वो सही हो गए अब पूरे।
पूरे ठीक हो गए।
हाँ पूरे।
काले काले डॉट थे, आप समझो क्या कंडीशन होगा, जिसको जीभ की नॉलेज अच्छी तरह बता सकता है कि काले डॉट आने के बाद क्या था कंडीशन। और ये 18 दिन में काले धब्बे खत्म हो गए, छाले डर जाते हैं तो डरना मत, 18 दिन में पेशेंट की जीभ की काले धब्बे ठीक हो गए।
हम्म। छाले भी सही हो गए।
सीधा सोने पर गांठ
दुखती थी। हाँ।
गुड़ दुखती, यानी सीधा सोते थे तो गांठ में दर्द होता था,
हम्म अब नहीं होता।
अब नहीं होता। पीठ में दर्द था,
हम्म वो भी सही हो गया है।
नखून काले, नखून और पूरा हाथ इनका
ये हाँ काली थी मतलब काले थे ये।
काले थे, और ये नखून काला था और हाथ जो जिसको कीमो लगता है ना उसको पता होगा जी, ये पूरा काला हो जाता है, वो सारे ठीक हो गए।
हाँ सही हो गए। हम्म।
पेशाब रुक रुक के आता था,
नहीं अब पेट भी सही साफ होता है सब कुछ सही है मतलब।
कलेजे में दर्द था, गैस बनती थी।
वो भी सही हो गया है। अब नहीं बनती है।
तो सही पूछो तो जो इसके साथ चिकित्सा करी गई थी वो गलत हुई। अगर पेशेंट की रिकवरी 18 दिन के अंदर ऐसी आ रही है तो बोल सकता हूँ ना जी, सवाल तो उठेगा ना, मेरे पर क्यों उठाते हो सवाल, मेरे पर उठाओगे तो कोई फायदा नहीं है। पेशेंट के घर जाओ, इनका चेहरा है, इनके घर जाओ, इनके आसपास पड़ोस में पूछो, रिपोर्ट तो रखी होगी ना आपके पास, उस उसको रखना, उसको अगर आपने कहीं इधर उधर कर दिया तो फिर आपको जवाब देना मुश्किल हो जाएगा।
हाँ पूरी रखी है। हम्म। नहीं रखा है।
यानी पेशेंट का पूरा इनके पास रिपोर्ट रखी है और पूरा परिवार आसपास का समाज भी इनको जानता होगा कि पेशेंट की कंडीशन क्या थी, और आज पेशेंट बताते हैं कि बाहर घूम रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिस बीमारी को लेकर जो ट्रीटमेंट किया जा रहा है कहीं ना कहीं वो शक के दायरे में है।
अगर आयुर्वेद से पेशेंट की अट्ठारह दिन में रिकवरी होती है तो गारंटी ली थी क्या मैंने पेशेंट की?
नहीं, मना कर दिया था। हमारी कोई गारंटी है, दवाई ले जाओ या मत ले जाओ।
अगर पेशेंट को 20 दिन में आराम मिलता तो दवाई लेने आ जाना, नहीं तो मत आना।
हम्म मत आना।
मैंने कहा था कि आपके परिवार में किसी को कोई दिक्कत ना हो, उसके लिए मैंने आपको सारी चीज़ बताई थी।
हम्म आगे ये तकलीफ़ ना बढ़े, किसी और को ना हो, घर स्वस्थ रहे अपना परिवार, ये बताएँ।
देखो, इसके लिए बताया था पेशेंट को ठीक करने का प्रयास करूँ मैं, ये बीमारी ना हो, यही बातें आपको बता रहा हूँ।
हम्म।
तो आपका पेशेंट ठीक ही हो जाएगा, नहीं गारंटी एक परसेंट नहीं लूंगा। आपको आना है आओ, नहीं आना मत आओ। आप अपने पेशेंट का मेरे पास इलाज कराने से पहले, अपने घर से आने से पहले कंडीशन उसकी ऐसी हो कि शमशान घाट लास्ट बचाओ। हो सकता है पेशेंट ठीक हो जाए तो ठीक, आप लकड़ी किसी और को दे देना, नहीं तो हमारा पेशेंट आने वाला है। मैं कड़ी से कड़ी बात बोलता हूँ जी, क्योंकि मुझे आप लोगों की बातें बड़ी बुरी लगती है जब आप लोग उल्टा सीधा बोलते हो। आपसे साइन करवाऊंगा, उसके बाद आपका ट्रीटमेंट चालू करूंगा। यही करवाया था आपसे भी, सारी चीज़ क्लियर रहती है।
हम्म सब करवाया था।
मैं ये बात बताना चाहता हूँ, आयुर्वेद पर बहुत बड़ा एक तलवार लटकी रहती है। इस चिकित्सा को लेकर हम दावा भी नहीं कर सकते और करेंगे तो हम पर कार्रवाई भी होगी। तो मैं आपको सच्चाई बताना चाहता हूँ, मेरे पास इस बीमारी की कोई दवाई नहीं है। बोला था मैंने आपको ना कि इस बीमारी को लेकर, कैंसर नाम की बीमारी को लेकर आप लोग मेरे पास आना भी मत, मेरे पास कोई दवाई नहीं है।
बोला था ये तो।
मैं तो शरीर को ठीक करने के लिए दिया था और मैंने कहा था ये दवाई आप भी खा सकते हो, आपके घर में छोटा बच्चा भी खा सकता है।
हाँ। हाँ बोला है। वो भी खा सकते।
ऐसी दवाई है जो सब खा सकता है। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ मत समझे, एक तरह से आप लगा लो कि हमारे शरीर को, जैसे आप रोटी खाते हो, सब्जी खाते हो, ऐसी ये दवाई है। हमने भोजन को औषधि बनाने वाली बात कही थी, ये वही भोजन है जो शरीर को चाहिए। मैं शरीर को ठीक करता हूँ और शरीर ही हमारी व्याधि को, हमारी बीमारी को ठीक करता है। मेरे पास तो सही पूछो तो सिर के दर्द की इलाज भी नहीं है, लेकिन पेशेंट ठीक हो रहे हैं, मुझे नहीं पता। तो इससे अगर ये बीमारी ठीक हो रही है तो आप लगा लो कि कोई बड़ी बीमारी नहीं है। पेशेंट को डॉक्टर ने मना कर दिया था, उस पेशेंट की आज वीडियो बन रही है, उस पेशेंट के परिवार की।
हाँ।
आपके क्या लगता है पेशेंट?
मैं भतीजा हूँ उनका, मेरे चाचा हैं।
आप इनके चाचा है, तो आप इनके घर जाके पूरी इंक्वायरी कर लेना, ठीक है। तो अब आपका तो डर निकल गया होगा, ठीक है।
हाँ।
नमस्कार।
नो धन्यवाद।